अब आता है peripheral nervous system. The peripheral nervous system is made up of the neurons and ganglia. इन दो चीजों से मिलके बना होता है। Group of nerve cells body. Ganglia किसे बोलते हैं? बहुत सारे बंडल ऑफ या ग्रुप ऑफ नर्व सेल्स। एक सिंगल न्यूरॉन और बहुत सारे ग्रुप में न्यूरॉन अगर है उसे गैंग्लिया बोल देते हैं। Overall peripheral nervous system neuron से मिलके बना है, बस ये मान के चलो। या तो बहुत सारे न्यूरॉन होंगे जिसे गैंग्लिया बोलेंगे, या एक सिंगल न्यूरॉन्स होगा। These neuron extend out from central nervous system into the periphery to interact with other tissue such as muscles, organ and glands. ये ध्यान रखना, ये जो न्यूरॉन है जो Peripheral Nervous System को बना रहे हैं, ये कहाँ कहाँ फैले होते हैं? पूरी बॉडी में। कहाँ कहाँ फैले होते हैं? पूरी बॉडी में। ब्लू कलर का जितना भी दिख रहा है आपको, ब्लू कलर का हर जगह फैले रहते हैं। कहाँ से अटैच रहते हैं? आपके ब्रेन या Central Nervous System से अटैच रहते हैं। आप ये बोल सकते हो आपके Central Nervous System से अटैच रहते हैं। फैले कहाँ होते हैं? हर जगह। कोई ऐसा ऑर्गन नहीं है जहां पर ये ना फैले हों। तो मैंने बताया कि Peripheral Nervous System किससे मिलके बना है? न्यूरॉन्स एंड बंडल्स ऑफ या group of nerve cells body, ganglia से। और ये न्यूरॉन कहाँ तक फैले रहते हैं? Extend out from central nervous system से इनटू द पेरीफेरी टू, मतलब पूरे बाहरी, हमारे बाहरी लेवल तक, अंदर से लेके बाहर हर जगह फैले रहते हैं और इंटरेक्ट करते हैं, मिले रहते हैं, जुड़े रहते हैं अदर टिश्यूज या ऑर्गन, कुछ भी बोल दो, such as muscles, organ, glands. ये तो एग्जांपल दे रखे हैं, इससे ज्यादा भी हर जगह जुड़े रहेंगे। कौन? आपके न्यूरॉन्स जो Peripheral Nervous System को बना रहे हैं। और peripheral nervous system consist of 31 pairs of spinal nerve. अभी इस पे 8 सर्वाइकल, 12 थोरेकिक, ये बता भी रखा है इसमें। तो ये है Peripheral Nervous System. ये जितने भी ये, ये, ये निकल रही है लाल रंग की, ये पर्पल कलर की, ये ग्रीन कलर की और ये स्काई ब्लू कलर की, ये सब के सब Peripheral Nervous System के पार्ट हैं और उसी की न्यूरॉन है। तो इसमें 31 पेयर न्यूरॉन के होते हैं। मतलब बता रखा है कि 8 जो हैं वो कहां से निकलते हैं? सर्वाइकल, 8 सर्वाइकल, 12 थोरेकिक, 12 पूरे थोरेकिक वर्टिब्रा से ये नर्व निकलते हैं जो Peripheral Nervous System को। और लंबर से कितने निकल रहे हैं? 5, 5 लंबर रीजन से, ठीक है। टोटल 31 पेयर, मतलब peripheral nervous system consist of 31 pairs of spinal nerve. Spinal क्यों? स्पाइन की तरफ से ये नर्व निकल रही है तो स्पाइनल नर्व बोल दे रहे हैं, ये स्पाइन ही तो है। And 12 pairs of cranial nerve, और 12 जोड़े, 12 पेयर्स जो नर्व निकलती है वो क्रेनियल मतलब यहाँ से ये, ये एरिया जो आपके ब्रेन से 12 पेयर आपके जो है कहाँ से निकलेंगी?
क्रेनियल नर्व बोलते हैं इसे। और ये जो टोटल 31 पेयर है, ये सारी पे जो निकली है, ये सब निकलेंगे आपके वर्टिब्रा से या वर्टिब्रल कॉलम से, सर्वाइकल से, सर्वाइकल वर्टिब्रा से, थोरेकिक वर्टिब्रा से, लंबर वर्टिब्रा से, सैक्रल वर्टिब्रा से और कोकिक्स या कोकेगियल वर्टिब्रा से। The peripheral nervous system includes afferent nerve and efferent nerve. Same, afferent और इफरेंट भूलना मत बिल्कुल भी कि अफरेंट किसे बोलते हैं, इफरेंट किसे बोलते हैं, अफरेंट किसे बोलते हैं और इफरेंट किसे बोलते हैं। तो peripheral nervous system includes, peripheral nervous system के अंतर्गत ये दो प्रकार की और नर्व्स आती है, एक होती है अफरेंट नर्व और एक होती है इफरेंट नर्व। अफरेंट नर्व को बोलते हैं सेंसरी नर्व और efferent, E double F E R E N T, efferent nerve को बोलते हैं motor neuron. The peripheral nervous system is further subdivided into, अब पेरिफेरल जो nervous system है इसको दो भाग में डिवाइड किया गया है। पहला भाग है ऑटोनोमिक nervous system, दूसरा भाग है sensory somatic nervous system, sensory somatic nervous system. ये ध्यान रखना, देखो यहाँ पे भी लिखा होगा अगर मैंने बताया होगा। पहला भाग है ऑटोनोमिक nervous system, दूसरा भाग है सेंसरी सोमेटिक nervous system या सोमेटिक nervous system भी इसे बोल देते हैं इसे। The somatic and autonomic nervous system consist of efferent neuron. Efferent neuron कौन से हुए? motor neuron, इनसे मिलके बने होते हैं। और ये दोनों सिस्टम, इनमें से एक सिस्टम नाम से ही प्रचलित है, ऑटोनोमिक, मतलब आपके कंट्रोल में नहीं है कोई भी चीज। एक है सोमेटिक, ये आपके कंट्रोल में, मतलब वॉलेंट्री होता है। The peripheral nervous system which consist of neuron and part of neurons found outside of the central nervous system include sensory neurons and motor neuron. अभी जो मैंने आपको बताया, इंक्लूड sensory neuron और motor neuron. कहीं अफरेंट इफरेंट भी आ सकता है, कहीं सेंसरी और motor neuron भी आ सकता है एग्जाम में। Sensory neuron bring signal into the central nervous system and motor neuron carry signal out of the central nervous system. Same वही लाइन बोल रही है कि sensory neuron <clears throat> या afferent neuron का काम क्या होता है, वो सिग्नल को, मैसेज को Central Nervous System की तरफ पहुंचाते हैं। और यहाँ पे क्या लिखा था, ब्रेन की तरफ पहुंचाते हैं। बात तो एक ही हुई, Central Nervous System का ही तो पार्ट हुआ ब्रेन, और किसी का पार्ट थोड़ा ना हुआ। अब हम ये पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, autonomic nervous system. Autonomic nervous system मैंने बताया इनवॉलेंट्री होता है, कंडक्ट इंपल्सेस मतलब इलेक्ट्रिकल इंपल्स, मैसेज, जहां इंपल्स वर्ड आ गया इसका मतलब मैसेज से रिलेटेड बात है। लेकिन nervous system में मैसेज का आदान प्रदान, व्हाट्सएप वाला मैसेज नहीं। और इंपल्स का मतलब ही होता है इलेक्ट्रिकल करंट। तो conduct impulses From the central nervous system to cardiac muscle, smooth muscles and glands. अब ये ध्यान रखना, देखिए क्या लिखा हुआ है इसमें कि ऑटोनॉमिक nervous system में जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स होती है, मैसेज होता है, वो Central Nervous System से, मतलब ब्रेन और Spinal Cord से पर्टिकुलर ऑर्गन की तरफ मैसेज जाएगा। क्यों जाएगा भाई? अभी बताया था ये नीचे वाली लाइन, क्योंकि the somatic and autonomic nervous system सिर्फ efferent neuron या motor neuron से मिलके बने होते हैं, इसलिए अब कोई भी ऐसा मैसेज ब्रेन की तरफ नहीं जाएगा, मैसेज Central Nervous System की तरफ नहीं जाएगा। Central Nervous System ब्रेन या Spinal Cord से मैसेज पर्टिकुलर ऑर्गन की तरफ जाएगा। और कौन से ऑर्गन? ऐसे ऑर्गन जो एक्ट करते हैं लेकिन आपके कंट्रोल में नहीं रहते हैं। तो ऑटोनॉमिक nervous system में आपका स्केलेटल मसल्स नहीं आता है, स्केलेटल मसल का कॉन्ट्रेक्शन नहीं आएगा, क्योंकि स्केलेटल मसल जो है वो वॉलेंट्री कंट्रोल करती है, वॉलेंट्री आपकी मर्जी पर कंट्रोल है उसका। लेकिन जो ऑटोनॉमिक nervous system के अंदर वो ऑर्गन आएंगे, वो सिस्टम आएंगे, वो टिश्यू आएंगे जो इनवॉलेंट्री एक्ट कर रहे हैं, जैसे कार्डियक मसल इनवॉलेंट्री एक्ट करती है, स्मूथ मसल्स इनवॉलेंट्री एक्ट करती है, डिफरेंट टाइप की ग्लैंड्स इनवॉलेंट्री एक्ट करती है। और हमेशा ऑटोनॉमिक nervous system में Central Nervous System से, और Central Nervous System के दो पार्ट हैं, ब्रेन और Spinal Cord. तो या तो Central Nervous System बोल दो या ब्रेन और Spinal Cord बोल दो, बात एक ही है। तो इनसे ब्रेन और Spinal Cord से या Central Nervous System से मैसेज या इलेक्ट्रिकल करंट या इलेक्ट्रिकल इंपल्स कार्डियक मसल्स की तरफ, स्मूथ मसल्स की तरफ या अदर ग्लैंड्स की तरफ जाएगा। द ऑटोनॉमिक nervous system नाम से ही है। एग्जाम में पूछ लें कि हमारे हार्ट का कॉन्ट्रेक्शन एंड रिलैक्सेशन, हार्ट भी कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर, रिलैक्स करती है, ध्यान रखना, कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन। तो हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन के लिए कौन सा nervous system का पार्ट रिस्पॉन्सिबल होता है? आप बोलोगे ऑटोनॉमिक nervous system, क्योंकि हार्ट की जो मसल कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स कर रही है वो इनवॉलेंट्री है। तो the autonomic nervous system controls physiological functions that are unconscious in nature. मतलब हमारे बॉडी के इंटरनल सभी प्रकार के फिजियोलॉजिकल फंक्शंस, इंटरनल बोल रहा हूं मैं, इंटरनल सभी प्रकार के फिजियोलॉजिकल फंक्शन सब के सब ऑटोनॉमिक nervous system ही कंट्रोल करता है। कौन कौन से फंक्शन? चाहे इंटेस्टाइन के अंदर, चाहे आपके स्टमक के अंदर, चाहे किडनी, चाहे कोई भी ग्लैंड हो जाए, कुछ भी सब जगह। इसमें लिखा भी हुआ है it is responsible for the regulation of variety of body's physiological function, body की physiological function including regulation of heart rate. Heart rate को रेगुलेट करने का काम कंट्रोल कौन करता है? Autonomic nervous system ही। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम कौन करता है? Autonomic nervous system. Digestion, breathing, etcetera etcetera etcetera. Even though the autonomic nervous system is normally thought of as unconscious control of bodily function. Unconscious क्यों बोला हुआ है? क्योंकि वही सेम इनवॉलेंट्री से बना हुआ है, अपने आप होना है सब चीजें, आप कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली अपने आप ये सब काम होंगे। जब आप ज्यादा खाना खाओगे हार्ट रेट इंक्रीज करेगा Autonomic Nervous System, आपका डाइजेशन में हेल्प करेगा Autonomic Nervous System. जैसे ही आपने आधा किलो खाना खा लिया, एक किलो खाना खा लिया, वैसे ही Autonomic Nervous System के थ्रू सारे इलेक्ट्रिकल मैसेज आपके कहां पर जाएंगे? हार्ट के पास, कि maximum amount of blood stomach की तरफ ट्रांसफर करो। ठीक है, वो मैसेज जा रहा है और वो ट्रांसफर कर रहा है सारा ब्लड कहां पर ट्रांसफर कर रहा है? डाइजेस्टिव सिस्टम की तरफ। ब्रेन की तरफ मैसेज कम ट्रांसफर हो रहा है, मतलब ब्रेन की तरफ ब्लड कम ट्रांसफर हो रहा है। जब ब्रेन की तरफ ब्लड कम ट्रांसफर हो रहा है तो ब्रेन सिर्फ डिपेंड करता है ग्लूकोज से ही अपनी एनर्जी लेने को। तो ब्लड में ऑक्सीजन और ग्लूकोज ब्रेन की तरफ ना जाकर स्टमक की तरफ जा रहा है ऑक्सीजन, तो आपको नींद आने लग जाती है। पहला कारण, खाना खाने के बाद आपको लेजीनेस और उबासी नींद आने लग जाती है, पहला कारण ही होता है। दूसरा कारण होता है जितने भी डाइजेस्टिव एंजाइम्स निकलते हैं उसकी वजह से भी आपको लेजीनेस आने लग जाती है, नींद आने लग जाती है। These में सम कॉन्शियस कंट्रोल पॉसिबल, कुछ कॉन्शियस कंट्रोल भी हो सकते हैं। अभी व्हाइट में लिखा है ऑटोनॉमिक नर्व्स इनर्वेट्स, इनर्वेट्स मतलब धसी रहती है, स्मूथ मसल्स, इनवॉलेंट्री मसल्स बोलते हैं स्मूथ मसल्स को, in the intestine, sweat and salivary, sweat glands और सलेवरी ग्लैंड में धसी रहती है। ये सारा सारा इंटरनल है। देखिए मायोकार्डियम क्या है भाई? यह है कार्डियक मसल्स का पार्ट है, उसमें भी धसी रहती है। कौन सी? Autonomic nerves and some endocrine glands, और कुछ एंडोक्राइन ग्लैंड्स में भी धसी रहती है। The heart and intestine display autonomic excitability, same यही बोला हुआ, हार्ट और आपका इंटेस्टाइन और अदर भी, लंग्स भी बोल सकते हैं उसमें, बहुत एग्जांपल ये दो ही दे रखे हैं। ये सब ऑटोमेटिकली ही एक्साइट होते हैं, रिलैक्स होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, रिलैक्स करते हैं। इंटेस्टाइन के अंदर होती है स्मूथ मसल, वो भी इनवॉलेंट्री काम करती है। हार्ट के अंदर होती है कार्डियक मसल, वो भी इनवॉलेंट्री काम करती है। तो ये दोनों इनवॉलेंट्री काम करती है अनकॉन्शियसली।
अपने आप जब जरूरत होगी तब भाई, हार्ट को भी नहीं रोक सकते। एंटी आप अभी कुछ मंत्र पढ़ो कि भाई मेरा हार्ट बीट पचास हो जाए, हो सकता है? नहीं, वो अनकॉन्शियसली ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम ही उसे कंट्रोल कर रहा है। वो आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर है कि भैया क्या आपकी हार्ट रेट को ज्यादा करना है कम करना है, वो डिपेंड, सब ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम काम करेगा उसे, आपकी मर्जी पर नहीं है। But one can also exert conscious control over these tissue under some circumstances. The autonomic nervous system is sub-, subdivided into two basic components, sympathetic and parasympathetic nervous system. Autonomic nervous system को दो भागों में डिवाइड किया है। ये देखो, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम को दो भागों में डिवाइड किया है। पहला है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। मोटर क्यों बोल दिया है इसे? क्योंकि अभी बताया था कि ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम में इफरेंट नर्व कंसिस्ट बोला था मैंने, autonomic nervous system is consist of, लिखा हो ना, सो, सोमेटिक और ऑटोनॉमिक दोनों consist of efferent neuron. Efferent क्या होता है? motor neuron. इसलिए यहाँ पर इसका नाम इन्होंने मोटर सिस्टम बोल दिया है, सिंपैथेटिक मोटर सिस्टम बोल दिया है, या बोल दो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम भी बोल सकते हैं। सेम ऐसी पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। तो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम को दो भागों में डिवाइड किया है, पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। अब पढ़ते हैं हम सबसे पहला sympathetic nervous system. Sympathetic nervous system, और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम किसका पार्ट है? ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का। ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम किसका पार्ट है? सबसे पहला पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का। ठीक है, अब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के बारे में थोड़ा सा ज्ञान ले लेते हैं या ज्ञान दे देते हैं।